Hello everyone, welcome back to TechnoTron YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं जो ज़ेरोधा पे या फिर काइट एप्लीकेशन जो है उससे हम लोग अपना जो रजिस्टर्ड ईमेल आईडी है उसको कैसे चेंज कर सकते हैं। कभी आपको ज़रूरत पड़ेगी तो उसको चेंज हम कर सकते हैं, तो वही आज देखेंगे कि उसको कैसे चेंज करना है। इसके लिए सबसे पहले हमें जाना होगा जो अपना ज़ेरोधा का काइट एप्लीकेशन है उसमें। तो जैसे ही हम यहाँ पे क्लिक करते हैं तो ये अपना जो स्क्रीन है वो यहाँ पे ओपन हो जाएगा। हमें यहाँ पे अभी क्लिक करना है लॉगिन टू काइट पे और यहाँ पे हमें डालना है अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड। यूज़र नेम और पासवर्ड यहाँ पे एंटर करने के बाद हमें क्लिक करना है ये वाले लॉगिन बटन पे। फिर ये वाली स्क्रीन पे हमें एंटर करना है अपना पिन नंबर जो कि सिक्स डिजिट का होता है। पिन एंटर करने के बाद हमारा लॉगिन सक्सेस हो जाएगा और उसके बाद हमें क्लिक करना है ये वाले प्रोफाइल के आइकॉन पे। तो जब ये वाला पेज ओपन हो जाएगा तो यहाँ पे आप आपकी डिटेल देख सकते हो और यहाँ पे एक जो प्रोफाइल का ये वाला बटन है, फिर हमें क्लिक करना है ये वाले बटन पे। प्रोफाइल के प्रोफाइल पे क्लिक करने के बाद हम लोग ये वाले पेज पे आ जाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैनेज अकाउंट करके एक यहाँ पे लिंक है, तो यहाँ पे अपने को क्लिक करना है अभी। फिर हम लोग ये वाले पेज पे रिडायरेक्ट हो जाएंगे। तो यहाँ पे जो है आप आपका एग्जिस्टिंग ईमेल आईडी देख सकते हो क्या है। तो यहाँ पे फिर अपने को जो चेंज करना है उसके लिए ये वाला जो यहाँ पे ईमेल के बाद ये वाला छोटा सा आइकॉन दिख रहे हो वहाँ पे क्लिक करना है। तो उस पर क्लिक करने के बाद हम अपना जो ईमेल है वो चेंज कर पाएंगे। वो एडिट वाली पेंसिल पे क्लिक करने के बाद हमारा पेज कुछ इस तरीके का ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे अपने को कंफर्म अपडेट के लिए ये वाला जो यहाँ पे आप चेक बॉक्स देख रहे हो ये वाला, तो यहाँ पे अब हमें टिक करना है। तो यहाँ पे अगर हम क्लिक करते हैं तो ये इनेबल्ड हो जाएगा और यहाँ पे आपको एक ओटीपी आएगा वो कंफर्म करने के लिए आपका ईमेल आईडी जो है वो चेंज करना है इसलिए। तो यहाँ पे दो ऑप्शन है, एक तो आप जो अपना एग्जिस्टिंग प्रीवियस पेज पे जो ईमेल आईडी था उस पे अगर आपको ओटीपी चाहिए तो आप ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हो, या फिर जो आपने रजिस्टर्ड मोबाइल दिया है ज़ेरोधा में तो वो वाले मोबाइल नंबर पे अगर आप चाहते हैं कि ओटीपी आ जाए तो उसके लिए ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है। तो मैं अभी के लिए मोबाइल वाला ही ऑप्शन सेलेक्ट कर रहा हूँ। और अभी मैं ये वाला जो बटन है सेंड ओटीपी वाला, तो इस पर क्लिक करूँगा। तो यहाँ पे मुझे अभी मेरा ओटीपी रिसीव हो चुका है, तो मैं यहाँ पे उसको एंटर कर रहा हूँ।
और मैं क्लिक करूँगा ये वाले वेरीफाई बटन पे। जैसे ही ओटीपी सक्सेसफुली वेरीफाई हो जाता है तो यहाँ पे हमें एक स्क्रीन मिलेगा जहाँ पे अपने को एंटर करना है अपना न्यू ईमेल आईडी। तो मैं यहाँ पे एंटर कर रहा हूँ मेरा जो मुझे नया वाला ईमेल आईडी ऐड करना है ज़ेरोधा के अकाउंट में, वो वाला। यहाँ पे मैंने नया वाला मेरा जो ईमेल आईडी है वो यहाँ पे मैंने एंटर कर दिया है और अब मैं क्लिक करूँगा ये वाले कंटिन्यू बटन पे। जैसे ही कंटिन्यू बटन पे क्लिक किया तो जो नया वाला ईमेल आईडी मैंने एंटर किया था उस पर एक मुझे ओटीपी गया होगा जो ये वाला जो ईमेल एंटर किया है ना उसको वेरीफाई करने के लिए। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि ईमेल वेरिफिकेशन करके एक है और यहाँ पे अपने को एक फील्ड दिया है जहाँ पे अपने को ईमेल पे जो ओटीपी आए वो डालना है और बाद में वेरीफाई पे क्लिक करना है। तो ये वाला मैंने ओटीपी यहाँ पे डाल दिया है और अब मैं क्लिक करूँगा ये वाले वेरीफाई बटन पे। जैसे हम लोग ओटीपी कंफर्म करते हैं जो ईमेल पे आया था वो, उसके बाद हम रिडायरेक्ट हो जाएंगे ये वाले स्क्रीन पे और यहाँ पे एक <clears throat> message दिख के आ जाएगा कि ईमेल सक्सेसफुली अपडेटेड या फिर ऐसे कुछ। तो उसके बाद यहाँ पे आपको अभी भी पुराना ही ईमेल आईडी दिखेगा और जब भी आप इस पेज को रिफ़्रेश करोगे तो आपको जो नया वाला ईमेल आईडी अपडेट किया है वो यहाँ पे दिखना चालू हो जाएगा। यहाँ पे आपको न्यू वाला ईमेल आईडी दिख जाएगा। तो ये सिंपल से स्टेप्स फॉलो करके हम लोग जो ईमेल आईडी है उसको चेंज कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही। Thanks for watching.